Hello everyone, welcome to EduTap. तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे पेमेंट ऑफ चेक। तो जब भी आप बैंक के पास अपना चेक डिपॉजिट करवाते हैं तो बहुत सारे एस्पेक्ट हैं जो बैंकर को चेक करने पड़ते हैं बिफोर क्लियरिंग that check. तो यहाँ पे सबसे पहले देखा जाएगा कि कौन सी ब्रांच पे ड्रॉन है। तो आप या तो अपनी होम ब्रांच पे जाके चेक डिपॉजिट करवा सकते हैं या फिर किसी भी और ब्रांच पे, अपने बैंक की किसी भी और ब्रांच पे आप जाके चेक डिपॉजिट करवा सकते हैं। Why? Because of core banking solutions. पहले क्या होता था, सिर्फ अपनी होम ब्रांच पे जाके आप चेक डिपॉजिट करवाते थे, अब कहीं पे भी करवा दो because of CBS. उसके बाद चेक करना है कि चेक पोस्ट डेटेड है या फिर एंटी डेटेड चेक है। पोस्ट डेटेड चेक में क्या होगा, मान लो 25 जनवरी 2023 को चेक इशू किया गया है और डेट डाली गई है अप्रैल की, आगे की डेट डाली गई है, तो उसे बोला जाता है पोस्ट डेटेड चेक। तो इस तारीख से पहले, अप्रैल वाली तारीख से पहले उस चेक को हम जमा नहीं करवा सकते, वो चेक क्लियर नहीं हो सकता क्योंकि डेट जो चेक पे दी गई है बैंक तो वही मानेगा। ठीक है। उसके बाद एंटी डेटेड चेक में क्या है, पुरानी डेट डाल दी जाती है कि चेक इशू कब कर रहे हैं हम, मई के अंदर, और डेट कब की डाल रहे हैं, अप्रैल की। यहाँ पे, यहाँ पे पिछली डेट है, तो ये भी चेक तो क्लियर हो जाएगा। क्यों क्लियर हो जाएगा? क्योंकि जिस तारीख पे डाला है, यहाँ पे 25 अप्रैल को डाला है, उसके बाद 3 महीने तक वो चेक वैलिड है। 3 महीने के बाद वो स्टेल चेक हो जाएगा और उसे माना नहीं जाएगा। करंट डेट में क्या है कि आज का ही चेक है, आज की ही डेट डाली है। उसके बाद चेक किया जाएगा कि पेई कौन होगा इसका। सिंगल पे भी हो सकता है कि चेक पे लिखा है पे टू एक्स, ठीक है, हो सकता है लिखा हो पे टू एक्स ओनली, तो फिर सिर्फ एक्स को ही पेमेंट करनी है। दूसरा हो सकता है जॉइंट पे, कि पे एक्स एंड वाई। एक और तरीका हो सकता है ऑल्टरनेट पे, पे एक्स और वाई। तो ये सारे तरीके वैलिड हैं। इनमें से जिस तरीके की इंस्ट्रक्शन है पे के रिलेटेड, उसी तरीके का फिर आपको पेमेंट करना पड़ता है। उसके बाद है ऑर्डर चेक है या बेरर चेक है। ऑर्डर चेक में क्या है कि may be presented for payment either by the original payee, जिसका नाम है चेक पे, उसे प्रेजेंट करना है, या फिर अगर ओरिजिनल पेई ने एंडोर्स कर दिया तो एंडोर्समेंट वेरीफाई कर लो और उसके बाद पेमेंट कर दो। ठीक है। उसके बाद है बेयरर चेक। बेयरर चेक में जो पर्सन आके उस चेक को प्रेजेंट करेगा वो बेयरर है और उसे पेमेंट दे दी जाएगी। यहाँ पे पेइंग बैंकर को एंडोर्समेंट को वेरीफाई करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है। अब हो सकता है कि जैसे यहाँ पे सिर्फ ऑर्डर लिखा है तो ये ऑर्डर चेक है, हो सकता है कि ऑर्डर या स्लैश यहाँ पे बेयरर लिखा हो। जहां पे दोनों चीजें लिखी हैं तो उस चेक को हम क्या मानेंगे, हम उसे बेयरर चेक मानेंगे। ठीक है। उसके बाद अगर वर्ड्स और फिगर्स में जो अमाउंट लिखा है उसमें डिफरेंट है, फिगर्स में क्या लिखा है यहाँ पे 10,000 और वर्ड्स में क्या लिखा है वन थाउज़ेंड। तो आप कौन से को मानेंगे, इसे या फिर इसे? आप उसे मानेंगे जो वर्ड्स में लिखा है। लेकिन आजकल क्या है, आजकल चेक ट्रंकेशन सिस्टम है, तो यहाँ पे ऐसे चेक्स को इन प्रैक्टिस रिटर्न कर दिया जाता है अनपेड, और बोला जाता है कि फ्रेश चेक लेके आया जाए। उसके बाद है ऑल्टरेशन या म्यूटिलेशन के लिए चेक किया जाता है। अगर ऑल्टरेशन को ड्रॉअर ऑथेंटिकेट कर दे कि मैंने ये ऑल्टर किया है या मैं इसे रेटिफाई करता हूँ, आप पेमेंट कर दो तो पेमेंट हो जाती है, अदरवाइज फिर चेक को वॉइड माना जाएगा। म्यूटिलेशन में क्या है, अगर ड्रॉअर से गलती से फट गया, चेक साइन वगैरह करते हुए थोड़ा सा फट गया, तो वो कंफर्म कर सकता है उस पर अपने सिग्नेचर के साथ कि गलती से मुझसे फटा है, आप इसे चेक को क्लियर कर दो। अगर कलेक्टिंग बैंकर से गलती से फट गया तो वो भी उसके पीछे इंडोर्समेंट कर सकता है कि म्यूटिलेशन गारंटीड कि कलेक्शन के टाइम पे हमसे ही फट गया। लेकिन रियलिटी में अभी आपको मैंने बताया कि चेक ट्रंकेशन सिस्टम है, अगर किसी भी तरीके का ऑल्टरेशन है, म्यूटिलेशन है, तो ऐसे चेक्स को अनपेड रिटर्न कर दिया जाता है और फ्रेश चेक्स की डिमांड की जाती है बाय द बैंक. उसके बाद है सिग्नेचर ऑफ द ड्रॉअर। देखो, एक चेक पे जब आप साइन करते हो तो आप बैंक को मैंडेट दे रहे हो कि तुम मेरे अकाउंट से इतने पैसे काटो और इस पर्सन को पेमेंट कर दो। लेकिन अगर फॉर्जरी है सिग्नेचर की, नकली सिग्नेचर है, इसका मतलब है कि ड्रॉअर ने कभी भी मैंडेट दिया ही नहीं बैंक को वो पेमेंट करने के लिए, और ऐसा चेक अगर बैंक क्लियर कर देता है तो उस केस में बैंक की लाइबिलिटी बनती है ड्रॉअर को जिसके अकाउंट से पैसे काट लिए गए हैं उसको कंपनसेट करने की। और तरीके की जो फॉर्जरीज होती हैं वहाँ पे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट जो है बैंक को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, लेकिन यहाँ पे बैंक लाइबल होता है। हाँ, अगर by estoppel, by adoption, by ratification अगर वो ड्रॉअर ही कंफर्म कर दे उन सिग्नेचर्स को, फिर कोई बात नहीं है, फिर बैंकर की कोई लाइबिलिटी नहीं है। अदरवाइज फॉर्ज सिग्नेचर में बैंक की अथॉरिटी नहीं होती है अकाउंट को डेबिट करने की। उसके बाद है बैंक ने चेक करना है कहीं कोई स्टॉप पेमेंट इंस्ट्रक्शन तो नहीं है कि जो पर्सन है जिसका अकाउंट है उसने पेमेंट हॉल्ट करने का इंस्ट्रक्शन तो नहीं दे रखा। तो अगर तो जॉइंट अकाउंट है तो स्टॉप पेमेंट इंस्ट्रक्शन कोई भी दे सकता है। पार्टनरशिप अकाउंट्स हैं, लिमिटेड कंपनीज हैं, कोई भी authorise signatory stop payment instruction दे सकता है। जॉइंट अकाउंट हो चाहे पार्टनरशिप अकाउंट हो, जब आपको स्टॉप पेमेंट इंस्ट्रक्शन को कैंसिल करना है तो सारे होल्डर्स को, सारे पार्टनर्स को आके इसे कैंसिल करना पड़ता है। लिमिटेड कंपनीज में भी सारे ऑथराइज्ड सिग्नेटरीज को आके इंस्ट्रक्ट करना पड़ता है कि हम स्टॉप पेमेंट को कैंसिल कर रहे हैं। उसके बाद आता है आखिरी एस्पेक्ट एक इंपॉर्टेंट। सबसे पहले बैंक ने चेक करना है बैलेंस सफिशिएंट है कि अगर दस हज़ार का चेक काटा हुआ है तो क्या ड्रॉअर के अकाउंट में दस हज़ार हैं, कहीं कोई गार्निशी ऑर्डर, कोई अटैचमेंट ऑर्डर तो नहीं है, कहीं ड्रॉअर की डेथ, इंसॉल्वेंसी या इंसैनिटी का कोई इन्फॉर्मेशन तो नहीं रिसीव हुआ। उन केसेस में फिर पेमेंट नहीं होती है गार्निशमेंट में, अटैचमेंट में, डेथ के टाइम पे।
ठीक है, तो ये हमारा टॉपिक था। तो एमसीक्यूज करने से पहले I would like to inform you that we have started this course, crash course जो स्टार्ट हो चुका है फिफ्टींथ से, एंड IFS स्टार्ट हो चुकी है बाय सुरेंद्र सर। तो यहाँ पे आपको लाइव क्लासेस के साथ साथ शॉर्ट नोट्स, टेस्ट सीरीज और सॉल्व PYQs भी मिलेंगे and it's only for 2500, जिसमें आपको चारों के चारों सब्जेक्ट्स करवाए जाएंगे। जो भी आपके डाउट्स हैं वो उसी टाइम जो आपका टीचर है लेगा। ठीक है, तो अब हम एमसीक्यूज देखते हैं। Where a customer by a letter has advised the bank directing the banker not to honour और pay a particular cheque, such a letter is called. अगर कस्टमर ने बैंक को एडवाइस किया है कि पेमेंट नहीं करना तुमने चेक का, चेक को ऑनर नहीं करना, तो उस टाइप की इंस्ट्रक्शन को क्या बोलते हैं कि स्टॉप पेमेंट इंस्ट्रक्शन दिया है कस्टमर ने। So B is the correct answer. फिर है चेक इशू कब किया गया है, मई के महीने में 24 तारीख को, और चेक पे डेट कौन सी मेंशन है, आगे की डेट मेंशन है, जुलाई की डेट मेंशन है। तो ऐसे चेक को हम क्या मानेंगे, पोस्ट डेटेड चेक। पीछे की डेट डाली होती तो एंटी डेटेड चेक होता। तो यहाँ पे बी जो है करेक्ट आंसर है। उसके बाद है cheque dates dash months prior to the date of presentation is considered to be stale and can not be paid. तो 3 महीने तक चेक वैलिड रहता है, उसके बाद वो इनवैलिड हो जाता है। तो यहाँ पे आंसर क्या है, ए 3 मंथ्स। उसके बाद है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट बोलता है कि if on the cheque the amount stated in words and figures is different, words में डिफरेंट है, फिगर्स में डिफरेंट है, तो कौन सा अमाउंट पे होगा, वर्ड वाला, फिगर्स वाला, ज़्यादा वाला, कम वाला। तो हम कौन सा वाला पेमेंट करेंगे, वर्ड्स वाली। ठीक है, तो ए जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो ये हमारा था आज का सेशन। अगर आपको ये सेशन यूजफुल लगा है तो please go ahead and subscribe to the YouTube channel and go check out the live crash course also. And इसके अलावा आप हमें मेल कर सकते हैं hello at edutap dot co dot in पे, and you can also call us on number given on your screen. So that's it for today. Thank you so much.